हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे 9th स्टैंडर्ड के अलजेब्रा का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है रेशियो एंड प्रोपोर्शन। हम लोग उसका करेंगे Problem Set 4 का Lecture 1, जिसमें मैं आपको क्वेश्चन 1 पूरा सॉल्व कराऊंगा, क्वेश्चन 2 भी हम लोग देख लेंगे एंड क्वेश्चन 3 भी करेंगे। ठीक है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन के बेसिक्स हम लोग देख लेंगे इसमें। अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं, प्रैक्टिस सेट 4.1 से लेके 4.5 तक अगर आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर कॉर्नर पे आपको एक लिंक आएगा। ठीक है, अब भी देखो लिंक आएगा, वो लिंक पे क्लिक कीजिए, आपको प्लेलिस्ट मिलेगा जिसमें आपको आगे के लेक्चर्स मिल जाएंगे। आराम से जाके वो सारे वीडियोस देखो, फिर ही Problem Set 4 करो, क्योंकि अगर वो नहीं किया तो आपको Problem Set 4 डिफिकल्ट लगेगा। और अगर आपने वो वीडियोस देख लिए, आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे, आपके कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर हो जाएंगे और Problem Set 4 आपको एकदम पपलू लगेगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, select the appropriate alternative answer for the following questions. जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है, if six is to five is equal to y is to twenty then what will be the value of y। ये एक रिलेशन दिया हुआ है यहाँ पे, और वो रिलेशन यूज करके आपको एक अननोन है, देखो y, वो फाइंड करना है। अभी एक इक्वेशन में एक अननोन होगा तो आप हमेशा फाइंड कर सकते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो नंबर ऑफ अननोन्स है, अननोन्स मतलब जिसकी वैल्यू आपको नहीं पता है, जो नंबर ऑफ अननोन्स है वो अगर एक इक्वेशन में एक, दो इक्वेशन में दो वैसा है तो आप हमेशा उसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको कैसे लिखेंगे, six is to five equal to y is to twenty. पहले मैं रफ में बताता हूँ आपको कैसे आएगा। तो सिक्स इज टू फाइव मतलब six upon five equal to y is to twenty मतलब वाई अपॉन ट्वेंटी। अब देखो मुझे वाई की वैल्यू फाइंड करनी है तो इसको अकेला कर दो, ये ट्वेंटी को यहाँ से भगा दो। ट्वेंटी को यहाँ से भगाना मतलब ऐसे इरेज नहीं कर देना, इसको यहाँ पे भेजेंगे, यहाँ पे नीचे है तो इक्वल टू क्रॉस करके ऊपर जाएगा। तो मुझे क्या मिलेगा, देयरफॉर सिक्स अपॉन फाइव, ये ट्वेंटी यहाँ पे ऊपर आ जाएगा इक्वल टू, इधर क्या बचेगा सिर्फ y, दिख रहा है ना, ट्वेंटी यहाँ से भेज दिया तो यहाँ सिर्फ बचा y। अब यहाँ पे देखो कैसे कट होगा, फाइव के टेबल में कट होगा ना, ऊपर नीचे ट्वेंटी, फाइव वन जार फाइव फोर जार, सिक्स इंटू फोर कितना होता है, सिक्स इंटू फोर होता है ट्वेंटी फोर, राइट साइड में बचा y, तो इसका आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया बी ट्वेंटी फोर। आया समझ में? तो ऐसे आएगा इसका सोल्यूशन। ये रफ में और फेयर में क्या सेम ही है, देखो ऐसा ही है इसका सोल्यूशन। ठीक है, इतने ही स्टेप्स आएंगे इसमें। कॉपी कर लो फटाफट से। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, what is the ratio of 1 millimetre, mm मतलब मिलीमीटर, टू 1 सेंटीमीटर। अब ये आंसर फाइंड करने के लिए आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन चाहिए जो टेक्स्ट बुक में यहाँ पे क्वेश्चन में नहीं दी। आपको बचपन में सिखाया गया था कि जो 1 सेंटीमीटर होता है ना, वन सेंटीमीटर का वैल्यू होता है मिलीमीटर में टेन एम एम। स्केल में देख लो, स्केल में यहाँ पे देखो मिलीमीटर है, तो ये एक जो है वो एक मिलीमीटर है, और ये यहाँ तक आप पता है ना मेजर करते हो तो वन सेंटीमीटर होता है। तो वन सेंटीमीटर तक कितने मिलीमीटर आ रहे हैं काउंट करके देखो तो आपको पता चलेगा टेन मिलीमीटर्स आते हैं उसमें, ठीक है। तो ये मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब मुझे क्या करना है, मुझे फाइंड आउट करना है ratio of one millimetre to one centimetre. ये सब मैंने कहानी क्यों बताई आपको, क्योंकि जब भी आपको रेशियो फाइंड करना है ना तो यूनिट सेम होने चाहिए। अगर यहाँ पे मिलीमीटर तो यहाँ पे भी मिलीमीटर, या फिर अगर यहाँ पे सेंटीमीटर तो यहाँ पे भी सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे हाथी तो यहाँ पे भी हाथी, तो ही आप रेशियो निकाल सकते हो। तो यहाँ पे अगर मुझे रेशियो निकालना है one M M is to one centimetre का, यही है ना रेशियो, तो मैं क्या करूँगा, ये सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करना बहुत ईजी है। देखो वन सेंटीमीटर कितना होता है, टेन एम एम। तो मैं क्या करूँगा, ये वन एम एम तो ऐसे ही लिख दिया, इस टू ये वन सेंटीमीटर के जगह पे लिखूंगा टेन एम एम, दिख रहा है, one centimetre is ten M M. अब देखो यूनिट्स दोनों के हो गए सेम, तो यूनिट्स नहीं लिखेंगे हम, कट कर सकते हैं यूनिट्स को। बचेगा क्या, यहाँ पे सिर्फ बचा वन और यहाँ बचा टेन। तो आंसर क्या आ गया, रेशियो आपको मिल गया वन इज टू टेन। बच्चों जो रेशियो आता है ना फाइनल, उसमें कोई यूनिट नहीं होता, क्योंकि ऊपर नीचे यूनिट्स कट हो जाते हैं। देखो ना यहाँ पे ये one M M is to ten M M का मतलब क्या है, ऐसा है ना, one M N is to ten M M, ये एम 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 कट हो गया ना, बचा क्या वन अपॉन टेन, मतलब वन अपॉन टेन को आप ऐसे भी लिख सकते हो ना वन इज टू टेन, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा आपको वन इज टू टेन, ये वाला। इसको फेयर में कैसे लिखेंगे देखो एक बार, ऐसे एकदम अच्छे से उसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे जैसे उसको कुछ नहीं आता। हम लोग जब भी एग्जाम में आंसर लिखेंगे तो हम लोग अज्यूम करते हैं कि जो ये करेक्ट कर रहा है टीचर, जो भी इसको चेक कर रहा है उसको कुछ नहीं आता, एकदम डिटेल में एक एक लाइन एक्सप्लेन करना है। ओके, आता सब कुछ है टीचर को, लेकिन अज्यूम ऐसे करना है। तो मैंने लिख दिया ratio of one M M to one centimetre, one M M to one centimetre मतलब one M M is to one centimetre, one centimetre के जगह पे लिखा टेन एम एम, क्यों? बिकॉज हमको पता है one centimetre is equal to ten M M. पहले सिर्फ मुझे पता था, मैंने आपको बताया तो अब आपको भी पता है। फिर एम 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 कैंसिल हो गया, बचा वन इज टू टेन, तो फाइनल आंसर हो गया सी। कर लो कॉपी फटाफट से, आया समझ में? नेक्स्ट करते हैं। थर्ड दिया है the ages of Jatin, Nitin and Mohsin are sixteen, twenty four and thirty six years respectively. तीनों फ्रेंड्स की, जितिन, नितिन, जितिन नहीं है भाई जतिन है, जतिन, नितिन और मोहसिन की एजेस दी हुई है। What is the ratio of Nitin's age to Mohsin's age? Nitin और मोहसिन, देखो भाई नितिन की एज है चौबीस and Mohsin's age is thirty six. इन दोनों के एज का रेशियो निकालने बोला है। क्या टाइम पास है यार। अगर मुझे नितिन के एज का रेशियो, नितिन का एज है ट्वेंटी फोर इज टू, किसका रेशियो? मोहसिन के एज का, मोहसिन का कितना है भाई थर्टी सिक्स, इसका रेशियो निकालना है twenty four is to thirty six, इसको मैं लिख सकता हूँ twenty four upon thirty six, फिर कट कर सकता हूँ। किस में जाएगा भाई, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स, फिर वापस दोनों टू में जाते हैं, देखो टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, तो क्या आ गया भाई रेशियो टू अपॉन थ्री मतलब टू इज टू थ्री, तो ये रहा आंसर टू इज टू थ्री। ये रफ में सॉल्व किया, इसको फेयर में कैसे लिखेंगे देख लो एक बार, समझा ना, टाइम पास क्वेश्चन है, सब कुछ दिया हुआ है, सिर्फ चेक करा है कि आपको टेबल्स आता है कि नहीं। कट करने बोला है ना, कितने लोग क्या करेंगे यहाँ पे आंसर लिख देंगे और बोलेंगे यार इसमें तो twenty four is to thirty six option ही नहीं दिया है। अगर टीचर स्मार्ट है ना तो यहाँ पे एक ऑप्शन देगी नन ऑफ द अबव, ठीक है, और जिसको कट करना नहीं आता ना या मिस्टेक करता है उसको लगेगा अरे none of the above answer है, चलो टिक करते हैं, मस्त वाला जीरो मिलेगा, ठीक है। कट करके जो रिड्यूस्ड फॉर्म आता है वो फाइनल आंसर है। ओके चलो देखो फेयर में कैसे लिखेंगे, ऐसे आएगा ratio of Nitin age to Mohsin age is equal to twenty four upon thirty six. इसको कट करके बता दो यहाँ पे कैसे जाएगा, ये ट्वेल्व के टेबल में डायरेक्टली भी कट हो सकता है, देखो ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ार थर्टी सिक्स, बचा टू अपॉन थ्री, टू और थ्री एक टेबल में कट ही नहीं होता। ऐसे मत बोलना सर वन टू ज़ार टू, वन थ्री ज़ार थ्री करो तो वही आंसर आएगा ना, वन टू ज़ार टू, वन थ्री ज़ार थ्री, वापस टू अपॉन थ्री, वापस कट करो वन टू ज़ार टू, वन थ्री ज़ार थ्री। आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है लाइफ में और बहुत ज़्यादा पेन की इंक है तो आप कर सकते हो, आंसर तो वही आने वाला है। तो आया टू अपॉन थ्री जिसको आप लिख सकते हो टू इज टू थ्री। तो आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया ऑप्शन बी। कर लो कॉपी फटाफट से। नेक्स्ट करते हैं, फोर्थ दिया है twenty four bananas were distributed between Shubham and Anil in the ratio three is to five. ठीक है, दो फ्रेंड्स है शुभम अनिल, उनके बीच में ट्वेंटी फोर बनानास डिस्ट्रीब्यूट किए। मंकी है क्या ये लोग इतना बनाना खाएंगे, लेकिन किए डिस्ट्रीब्यूट, घर पे लेके जा रहे होंगे। Then how many bananas did Shubham get. Ratio हमको पता है कि शुभम को और अनिल को जब दिया तो रेशियो थ्री इज टू फाइव. उसका मतलब ये नहीं कि शुभम को तीन बनाना दिया और अनिल को फाइव बनाना दिया, तो, तो टोटल आठ बनाना होता है ना, लेकिन टोटल तो भाई ट्वेंटी फोर बनाना है, ये रेशियो है। ठीक है, शुभम को कुछ बनानास दिए, अनिल को भी कुछ बनानास दिए, दोनों का रेशियो लिया तो थ्री इज टू फाइव आता है। कट करते हैं ना रेशियो में हम लोग। ओके, तो पूछा है शुभम को एग्जैक्टली कितने बनानास मिलेंगे, तो बहुत ही सिंपल है, मैंने आपको बताया जब भी आपको रेशियो दिया आप कॉमन मल्टीपल एक्स ले सकते हैं, याद है ना, इसके पहले के प्रैक्टिस सेट के वीडियोस नहीं देखे हैं और ये आपको नहीं समझ में आ रहा था, ऐसे मत सोचो अरे कितना डिफिकल्ट है सर, कुछ नहीं समझ में आ रहा है, आप क्या एक्सप्लेन कर रहे हो। यार आगे का लेक्चर तो देख, आगे के लेक्चर्स देखेगा, प्रैक्टिस सेट पूरा आराम से देखकर सॉल्व किया है तो प्रॉब्लम सेट ईजी लगेगा। ठीक है, तुम आइंस्टाइन तो हो नहीं कि डायरेक्टली प्रॉब्लम सेट करने लग गए तो आ जाएगा। चलो अब यहाँ पे आते हैं, दोनों में रेशियो दिया तो हम लोग बोलेंगे let the common multiple be x. ठीक है, मैं यहाँ पे रफ में कर रहा हूँ, फिर मैं आपको फेयर में करके बताऊंगा। अगर कॉमन मल्टीपल एक्स है, ठीक है, तो शुभम का थ्री था, अनिल का फाइव था, कॉमन मल्टीपल एक्स है तो शुभम का हो जाएगा थ्री एक्स, अनिल का हो जाएगा फाइव एक्स।
अब शुभम के पास थ्री एक्स बनानाज है, अनिल के पास फाइव एक्स बनानाज है। हमको पता है कि टोटल कितना है भाई, 24। तो हम बोलेंगे शुभम के बनानाज और अनिल के बनानाज को ऐड किया तो आंसर आएगा 24। Three x plus five x, दोनों के पास एक्स है, थ्री प्लस फाइव हो जाएगा एट, एट एक्स आ जाएगा ट्वेंटी फोर, एक्स क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे अकेला कर दो, एट को वहाँ भेज दो, एट यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाके हो जाएगा डिवाइड। ओके, तो आ जाएगा eight one jar eight three jar equal to three upon one हो जाएगा थ्री। एक्स आपको मिल गया थ्री। आपको किसका पूछा है, शुभम के पास कितने बनाना है, शुभम के पास थ्री एक्स था, थ्री एक्स मतलब three multiplied by x, x है three, three into three is nine, मतलब शुभम को मिले टोटल नाइन बनानास। ट्वेंटी फोर में से नाइन बनाना शुभम को मिले, ठीक है। अगर अनिल का पूछा होता तो कैसे निकालते, ट्वेंटी फोर में से नाइन सब्ट्रैक्ट कर दो तो कितना हुआ फिफ्टीन। पर फिफ्टीन इधर आंसर मत लिखना क्योंकि फिफ्टीन अनिल का आंसर है, अनिल का क्वेश्चन पूछा ही नहीं है। अगर पूछा होता तो अनिल के लिए फिफ्टीन आता, क्योंकि ट्वेंटी फोर में से आप नाइन सब्ट्रैक्ट करते तो आपको फिफ्टीन मिलता, करेक्ट। और एक तरीका क्या है, x का वैल्यू थ्री है, यहाँ पे x के जगह पे थ्री सब्स्टिट्यूट करो, अनिल के यहाँ पे x के जगह पे थ्री आया तो फाइव इंटू थ्री आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। वो सब पूछा नहीं है, पूछा था शुभम का आंसर जो हमने यहाँ पे फाइंड कर दिया। ओके, कैसे लिखेंगे इसको देखो जल्दी। इसका सोल्यूशन थोड़ा लंबा आएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको इतना बड़ा दिखाना नहीं पड़ता, बट ये इतना आएगा क्योंकि इसमें पूछा ही क्वेश्चन वैसा है। तो हम एकदम आराम से मस्त स्टेटमेंट लिखेंगे। पहले लिखा है number of bananas with Shubham and Anil are in the ratio three to five, let the common multiple be x. अगर कॉमन मल्टीपल एक्स है तो शुभम का थ्री है, अनिल का फाइव है ना, तो नंबर ऑफ बनानास कितना हो जाएगा थ्री एक्स और अनिल के पास हो जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। टोटल बनानास कितने होंगे, three x plus five x which is nothing but eight x. But total bananas कितने हैं, टोटल तो चौबीस ही थे ना, तो ये टोटल के जगह पे मैंने लिख दिया twenty four. Three x plus five x आ गया एट एक्स, एक्स का वैल्यू चाहिए तो एट को यहाँ से भगाओ, एट यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाके डिवाइड होगा। ट्वेंटी फोर अपॉन एट कैसे कैलकुलेट करेंगे, एट वन ज़ार और एट थ्री ज़ार। थ्री अपॉन वन कितना होता है, थ्री अपॉन वन होता है थ्री, तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया थ्री। हमको एक्स नहीं पूछा, हमको पूछा शुभम के पास कितना बनाना है। शुभम के पास थ्री एक्स है तो हम लोग लिखेंगे शुभम के बनानाज थ्री एक्स, एक्स के जगह पे डाल दिया थ्री, तो three into three is equal to nine bananas. तो आंसर आ गया option D, nine bananas. Okay, ऐसे आएगा इसका पूरा सोल्यूशन। फटाफट कॉपी करो, आया समझ में? इसका शॉर्ट मेथड भी है, लेकिन शॉर्ट मेथड में बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको पता है कि शुभम का कितना है रेशियो, देखो शुभम का रेशियो है यहाँ पे थ्री, ठीक है, और टोटल रेशियोज क्या आएगा three plus five which is eight. कितने बनाना से ट्वेंटी फोर, तो एट वन ज़ार एट थ्री ज़ार, थ्री इंटू थ्री कितना हो गया नाइन। तो शुभम के पास नाइन बनाना है। ओके, वैसे कर सकते हो लेकिन कंफ्यूजन होगा, ये बेस्ट मेथड है। ओके, थोड़ा लंबा है लेकिन इसमें मिस्टेक होने का चांस कम है। नेक्स्ट करते हैं।
फिफ्थ क्वेश्चन दिया है, what is the mean proportional of 4 and 25। Mean proportional कैसे निकालते हैं? आपको बताया था ना कि अगर किसी भी दो नंबर का मीन प्रोपोर्शनल निकालना है तो हम लोग दोनों को मल्टीप्लाई करके उसका स्क्वायर रूट ले लेते हैं। याद है कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में भी हमने सीखा था कि ए बी सी में जो बी होता है it is a mean proportional of A and C, इसलिए बी का वैल्यू क्या आता था? बी का वैल्यू आता था square root of A C. ठीक है, क्यों? Because B is the mean proportional of A and C. तो बी 4 और 25 का मीन प्रोपोर्शनल है वो फाइंड करना है, तो क्या करेंगे हम लोग, लिखेंगे 4 एंड 25 का मीन प्रोपोर्शनल आएगा ऐसे, ऐसे होता है। देखो 4 इधर बीच में कोई तो नंबर और 25, ये जो बीच में नंबर है ना वो 4 और 25 का मीन प्रोपोर्शनल है। कैसे फाइंड करेंगे उसको? Square root of 4 into 25। 4 into 25 कितना होता है? 4 इंटू 25 होता है 100 और 100 का स्क्वायर रूट कितना होता है? 10। तो आंसर आ जाएगा 10। ऐसा समझ लो ए के जगह पे 4 है, सी के जगह पे 25 है और हमको बी पूछा गया है। ठीक है, इसको फेयर में कैसे लिखेंगे? ऐसे। डन। काफी टाइम पास क्वेश्चन था ना फिफ्थ वाला, चलो कर लिया कॉपी। नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, for the following numbers write the ratio of first number to second number in the reduced form. फिर से चेक कर रहा है कि आपको टेबल्स या फैक्टर्स आते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे देखो, अगर ये करना है तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि प्रैक्टिस सेट 4.1 के क्वेश्चन 1 में हमने एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन किया हुआ है। सेम मेथड से आप ये सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, बच्चा क्वेश्चन है, एकदम ईजिली हो जाएगा। तो मैं फर्स्ट वाला आपको करके बताता हूँ, 21/48। देखो यहाँ पे 21 अपॉन क्या है 48। अभी जिसको टेबल्स बहुत अच्छे से आते हैं ना वो बहुत आराम से ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकता है। तो ये दोनों नंबर देखो, 2 में तो जाएंगे नहीं बिकॉज ये ऑड है, ये इवन है। 3 में चेक करो, 2 प्लस 1 3, 3 में जाता है 3 तो 21 भी 3 में जाएगा। 4 प्लस 8 12, 12 भी 3 में जाता है तो 48 भी 3 में जाएगा। तो यहाँ पे देख लो, ये हो जाएगा 3 7 ज़ार 21 और यहाँ पे आ जाएगा 3 1 ज़ार 3, 3 6 ज़ार 18। तो आंसर आ गया 7/16। अब जिसको टेबल्स नहीं आते वो क्या करेगा, वो फैक्टराइजेशन यूज करेगा। 21/48। देखो ये छोटा नंबर है तो किसी को भी टेबल आते होंगे, लेकिन बड़े बड़े नंबर्स में ना फैक्टराइजेशन यूज करने में ही समझदारी है क्योंकि मिस्टेक नहीं होगा। तो इसमें भी फैक्टराइजेशन यूज करो मस्त। बाजू में 21 को फैक्टराइज करते हैं, 21 लिख दिया और ऐसे फैक्टराइज किया। 21 हमको पता है ऑड नंबर है तो 2 में तो जाता नहीं है, 3 में जाता है हमने देख लिया, तो 3 7 ज़ार 21। फिर 7 भी एक प्राइम नंबर है तो सिर्फ 7 में जाएगा, 7 1 ज़ार 7। वैसे ही 48 को फैक्टराइज करो, 48 क्यों? बिकॉज यहाँ पे है ना भाई नंबर, ऐसे ही हवा में से 48 नहीं ढूंढा मैंने। 48 यहाँ पे लिख दिया और उसको कर दिया फैक्टराइज। पहले आएगा 2 2 ज़ार 4, 2 4 ज़ार 8, फिर से 24 भी इवन नंबर जाएगा, 2 1 ज़ार 2, 2 2 ज़ार 4, 12 भी 2 में जाएगा, 2 6 ज़ार 12, 6 भी 2 में जाएगा, 2 3 ज़ार 6। अब 3 2 में नहीं जाएगा, 3 जाएगा 3 में, 3 1 ज़ार। तो यहाँ पे इक्वल टू लिख के डैश बनाया मस्त वाला। फिर क्या करेंगे उसमें, 21 के जगह पे लिखेंगे 3 मल्टीप्लाइड बाय 7 एंड 48 के जगह पे लिखेंगे 2 into two into two into two into three. तो यहाँ पे लिख दिया two into two into two into two into three. अब ऊपर नीचे कौन से में देखो भाई, ऊपर ये 3 और ये 3 कट, और कुछ तो कट हो नहीं रहा, तो जो आया आंसर ऊपर तो ऊपर 7 ही रहेगा, नीचे क्या आएगा भाई टू ज़ा फोर, फोर ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो आंसर आया सेवन अपॉन सिक्सटीन। ये मेथड के लिए आपको छोटे छोटे टेबल्स आते होंगे तो भी आप कर सकते हो और मिस्टेक होने का चांस कम से कम है। ये वाले मेथड में मिस्टेक होने का चांस है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ऐसे ही फैक्टराइज करके ही आप हमेशा इसको कट करें, ठीक है। तो ऐसे आएगा फर्स्ट वाला। अभी आपको क्या करना है, thirty six upon ninety, sixty five, one one seven, one thirty eight, one sixty one, one one four, one thirty three, ये चारों क्वेश्चंस आपको खुद से ट्राई करने हैं अभी के अभी, सिंघम याद मत करो, चारों क्वेश्चंस आपको अभी के अभी करने हैं, वीडियो पॉज कर देना है, ठीक है। आराम से आपको 5 10 15 मिनट लगेंगे, चुपचाप वीडियो पॉज करो, डिस्ट्रैक्ट मत हो और ये चारों क्वेश्चन सॉल्व करो। फैक्टराइज करोगे तो आपको आ जाएगा, मैं इसका फैक्टराइजेशन भी आपको बता दूंगा। चलो कर दो वीडियो पॉज, किया सॉल्व, चुपचाप सॉल्व करो, हाँ पॉज कर दो वीडियो, अभी आगे मत आ जाओ, सोल्यूशन दिखना शुरू मत कर देना। जिन्होंने अच्छे बच्चे बनकर इज्जत से सॉल्व किया उनको ऐसा कुछ आया होगा सोल्यूशन। तो फर्स्ट वाला तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, वो यहाँ पे फैक्टराइज करके भी बताया। सेकंड वाला देख लो, thirty six upon ninety, thirty six का फैक्टराइजेशन बहुत ही सिंपल है। 90 का भी देखो इवन नंबर है तो टू फोर ज़ार एट, क्योंकि 9 है, 8 में से 1 बचेगा, है ना, फिर टू फाइव ज़ार टेन। अभी 45 इवन नहीं है पर हमको पता है 3 में जाता है, फोर प्लस फाइव नाइन होता है ना, तो थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फाइव ज़ार, ऐसे कर करके आप इसको फैक्टराइज करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। फिर आप कट करेंगे तो देखो यहाँ पे ऊपर नीचे 2 2 कट, फिर 2 नहीं कट हो रहा, ये वाला 3 और ये वाला 3 कट, ये वाला 3 और ये वाला 3 कट, बचा टू अपॉन फाइव। तो ratio reduced form is two is to five आ गया, ठीक है। टू अपॉन फाइव को आप टू इज टू फाइव लिख सकते हैं। वैसे ही नेक्स्ट है sixty five upon one one seven, sixty five को यहाँ पे फैक्टराइज किया, वन वन सेवन को यहाँ पे किया, तो फाइव इंटू थर्टीन आया सिक्सटी फाइव और वन वन सेवन क्या आया three into three into thirteen. अब क्या क्या कट हो रहा है इसमें देखो, यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ये 13 और 13 कट हो गया, बाकी कुछ कट नहीं हो रहा, तो ये 5 तो ऐसे ही आया, 3 इंटू थ्री हो गया 9, तो रिड्यूस्ड फॉर्म क्या आया फाइव इज टू नाइन, दिख रहा है ना फाइव इज टू नाइन। नेक्स्ट है one thirty eight upon one sixty one, इसको यहाँ पे फैक्टराइज कर दिया तो वन थर्टी एट आया two into three into twenty three और वन सिक्सटी वन आया सेवन इंटू ट्वेंटी थ्री। ऊपर नीचे क्या कट हो रहा है देख लो एक बार, ये 23 और ये 23 कट हो रहा है, बचा क्या टू इंटू थ्री सिक्स और यहाँ पे नीचे बचा सेवन, तो आंसर आ गया सिक्स इज टू सेवन। नेक्स्ट है one hundred and fourteen upon one thirty three, उसको यहाँ पे मस्त फैक्टराइज किया तो ये फैक्टर्स आए, क्या क्या कट हो रहा है ऊपर 19 और 19, ऊपर नीचे कट हो रहा है, टू इंटू थ्री सिक्स और नीचे बचा सेवन, तो रिड्यूस फॉर्म आ गया सिक्स इज टू सेवन। ओके, हर जगह वीडियो पॉज करके आप फैक्टराइजेशन अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। पूरा सोल्यूशन आप 5 क्वेश्चंस का देखोगे तो आपको ऐसा आएगा।
मैंने फटाफट क्यों कराया? बिकॉज मैंने प्रैक्टिस सेट 4.1 में ये बहुत ही धीरे धीरे आपको सॉल्व करके बताया था, ठीक है। नाइन्थ स्टैंडर्ड में आप आ गए, मैं फैक्टर्स हर एक करके बताने जाऊंगा तो हर एक लेक्चर दो-दो घंटे का हो जाएगा। ओके, एक बार आपको फैक्टराइजेशन आता है तो आपको ये एकदम ईजीली आएगा। मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में आपको फैक्टराइजेशन एक्सप्लेन किया हुआ है और मैंने पहले भी हजार बार बोला है कि अगर आपको 20 तक के टेबल्स आते हैं, 20-25 तक के, तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। कोशिश कीजिए, इतना डिफिकल्ट नहीं है। रोज़ एक बार लिखेंगे या रोज़ एक बार 25 के टेबल्स तक पढ़ेंगे तो आपको आराम से 10-15 दिन में याद हो जाएगा, ठीक है। आप आपके फ्रेंड्स के साथ गेम कर सकते हैं, आप टेबल्स में से क्वेश्चन पूछेंगे, एक सामने वाले को जवाब देना है तो पॉइंट्स मिलेंगे। ऐसा कुछ गेम करके आप करेंगे ना तो टेबल्स आपको अच्छा भी लगेगा और याद भी हो जाएगा। चलो कर लो फटाफट से कॉपी, डन। अब देखते हैं question number 3, write the following ratios in the reduced form. Reduced form मतलब वही है पहले जैसा ही, लेकिन क्वेश्चन जो है वो थोड़ा घुमा दिया है। बहुत ईजी है, आ जाएगा आपको। देखो फर्स्ट वाला दिया है radius to the diameter of a circle. ये भी हमने प्रैक्टिस सेट 4.1 में ऐसे क्वेश्चंस किए हुए हैं। तो देखो अगर आपको रेडियस टू डायमीटर का रेशियो करने बोला तो पहले रफ में बता रहा हूं आपको, रेडियस टू डायमीटर, ठीक है। आप रेडियस का वैल्यू ले लो आर, ओके, तो डायमीटर का वैल्यू क्या आएगा? डायमीटर क्या होता है? रेडियस का डबल, तो मैं बोलूंगा डबल मतलब 2 टाइम्स आर. अगर रेडियस आर है तो डायमीटर डबल हो जाएगा ना। अरे यार सर्कल में जो डायमीटर होता है उसमें दो रेडियस होती है, देखो ना, एक रेडियस और दूसरी रेडियस, डबल होता है वो रेडियस का, ठीक है। तो अगर रेडियस आर है तो ये भी तो आर होगा और ये पूरा डायमीटर क्या होगा? R plus R which is two R, okay. तो रेडियस और डायमीटर का रेशियो निकालना है तो ऐसे आ जाएगा वैल्यू। अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो इसको ऐसा लिखो आर अपॉन टू आर, है ना। ये देखो R one jar R one jar cut हो गया, क्या बचा ऊपर? ऊपर बचा 1 और नीचे बचा 2, खत्म। आया समझ में? तो इसको लिखोगे कैसे? देखो यहाँ पे जो मैंने आपको शॉर्ट में बताया वो पूरा लिख के बताना पड़ेगा। Let the radius of the circle be R units, क्योंकि यूनिट नहीं दिया है। देखो डायमीटर ऑफ द सर्कल क्या होगा? 2 मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, 2 टाइम्स होता है ना, और रेडियस क्या है? रेडियस है आर, तो इसके जगह पे यहाँ पे आर लिखा तो आ गया 2 into R which is two R units. बाद में पूछा है ratio of radius to diameter of circle. जब रेशियो लेंगे दोनों के यूनिट सेम होने चाहिए। देखो यहाँ पे दोनों के यूनिट सेम है तो रेशियो रेडियस के जगह पे आ गया आर, डायमीटर की जगह पे आ गया टू आर, आर और आर यहाँ पे कट हो गया, R one jar R one jar, क्या बचा? 1 बचा और नीचे टू इंटू वन टू, ऐसे 21 मत लिख देना, ठीक है। वन अपॉइंट टू मतलब वन इज टू टू, तो ये हो गया इसका आंसर, है ना सिंपल। इधर भी देखा ना आपको, सिर्फ आपको ये देखकर नहीं आएगा, आपको ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए कि diameter is nothing but 2 times radius. पर ये हमने बचपन में सर्कल्स के चैप्टर में सीखा था। डन कर लिया कॉपी, नेक्स्ट करते हैं।
सेकेंड दिया है ratio of diagonal to the length of rectangle having length 4 centimetre and breadth 3 centimetre. Okay, आपको क्या रेशियो निकालना है पहले वो देख लो। रेशियो ऑफ डायगोनल, ठीक है, डायगोनल टू मतलब पहले तो ऊपर डायगोनल आने वाला है, to the length of the rectangle, मतलब ऊपर डायगोनल आएगा नीचे लेंथ आएगा, ठीक है। तो आपको जब रेशियो निकालना है तो दोनों एक टर्म्स में होने चाहिए, ठीक है। अगर आपने ऐसे बोला let the diagonal be D and length of rectangle be L, ratio आ जाएगा डी अपॉन एल, ठीक है। है आंसर यही, लेकिन इन्होंने यार आगे लेंथ दिया हुआ है, मतलब आपको इसका आंसर नंबर्स में आने वाला है। अगर यहाँ तक ही दिया होता तो अपन यहाँ तक छोड़ सकते थे आंसर, ठीक है। हैविंग लेंथ 4 सेंटीमीटर, मतलब जो लेंथ है उसका वैल्यू है 4 centimetre and breadth is 3 centimetre. Breadth को अगर आप बी लेते हो तो बी का वैल्यू है 3 सेंटीमीटर। ओके, तो अभी आपको सिर्फ इतने इंफॉर्मेशन से आपका काम नहीं बनने वाला, आपको डायगोनल को इनके साथ रिलेट करना है तो ही आप इसका आंसर निकाल सकते हो। तो रफ में पहले करके बताता हूँ कैसे आएगा। एक रेक्टेंगल बनाता हूँ, ऐसे आ जाएगा रेक्टेंगल। इसका लेंथ है 4 सेंटीमीटर और इसकी ब्रेड्थ कितनी है 3 सेंटीमीटर, ठीक है। अब इधर डायगोनल क्या आएगा, देखो डायगोनल आएगा ऐसे, और उसको हम लोग ने डी ऐसे ही अभी टाइम पास के लिए नाम दिया। ये हमको पता है होता है, लेकिन हमको ये भी पता होता है कि ये वाला जो एंगल है वो 90 होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पाइथागोरस अंकल आपकी हेल्प करेंगे। पाइथागोरस अंकल ये वैल्यू और ये वैल्यू यूज करके डी निकाल सकते हैं ना। क्या आएगा डी बताओ? मुझे पता है कि डी मैं निकाल सकता हूँ, D square is equal to 3 square plus 4 square, Pythagoras theorem. तो क्या आ जाएगा, डी स्क्वायर आ जाएगा 3 square 9 plus 4 square 16, 9 plus 16 25 है, तो डी स्क्वायर का वैल्यू 25 आया, तो डी क्या हो जाएगा square root of 25 which is nothing but 5। ये ऐसे लिखने से अच्छा आप स्टार्टिंग से ही ऐसा लिख सकते हो, ठीक है। आप बोल सकते हो diagonal is equal to square root of 3 square plus 4 square, standard value है। अगर रेक्टेंगल है तो उसका डायगोनल का वैल्यू है length square plus breadth square, ठीक है। फिर सॉल्व करो तो आपको आंसर तो डी इक्वल टू 5 ही आने वाला है। जैसे ही आपको डी इक्वल टू 5 आ गया, क्या पूछा था भाई, ratio of diagonal to the length D upon L. D क्या है भाई, डी हमको आया 5, तो आपने डी को मस्त इधर लिख दिया 5, और लेंथ क्या था एल, लेंथ था आपका 4 सेंटीमीटर, तो आपने ये लेंथ को इरेज किया यहाँ पे और उसके जगह पे लिख दिया 4 सेंटीमीटर, तो आपका आंसर आ गया 5 अपॉन 4, जिसको आप लिख सकते हो 5:4। ये रफ में बता रहा हूँ आपको, इसको फेयर में कैसे लिखेंगे आपको बताता हूँ, लेकिन आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये सब दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये नहीं दिया हुआ, ये रिश्ता आपको पता होना चाहिए। क्वाड्रिलेटरल्स जब पढ़ा था तब ध्यान दिया होगा तो आपको ये पता होगा, नहीं पता तो भी टेंशन लो। रेक्टेंगल में हमको पता है ये एंगल 90 डिग्री होता है, जैसे ये 90 होता है पाइथागोरस अंकल हमको हेल्प करने आ जाते हैं, ठीक है। कैसे आएगा देखो, ऐसे आएगा इसका सोल्यूशन। पहले तो नामकरण करना पड़ेगा। Let length of the rectangle, उसको नाम दे दो एल, ताकि हर बार लेंथ नहीं लिखना पड़े, इज 4 सेंटीमीटर, क्वेश्चन में दिया हुआ है। And breadth of the rectangle B, क्योंकि ब्रेड्थ ना इज 3 सेंटीमीटर, वो भी क्वेश्चन में दिया हुआ है। Therefore diagonal of the rectangle क्या होगा? डायगोनल होगा square root of L square plus B square. देखो ना यार, ये एल है और ये बी है और ये डायगोनल है, हमको पता है कि ये जो है it is nothing but square root of L square plus B square. Okay, समझा कैसे आता है ये? इसमें अगर आप पाइथागोरस लगाओगे तो क्या आएगा? लेट्स से इसको मैंने डी बोला तो आ जाएगा D square is equal to 4 square plus 3 square. अगर दोनों तरफ स्क्वायर रूट लूंगा तो डी स्क्वायर का स्क्वायर कट जाएगा और यहाँ पे छतरी आ जाएगा 4 स्क्वायर प्लस 3 स्क्वायर। देखो ना यही है ना, diagonal is equal to 4 square plus 3 square. फिर 4 स्क्वायर हो जाता है 16, 3 स्क्वायर होता है 9, 16 प्लस 9 हो जाएगा 25, 25 का स्क्वायर रूट क्या आ जाएगा 5। और यूनिट क्या था सबका सेंटीमीटर था, तो इसका भी सेंटीमीटर आएगा। अब उसने पूछा है ratio of diagonal to length, diagonal है 5, लेंथ है 4, लेकिन लिख के बताना पड़ेगा। Ratio of diagonal to the length is 5/4, जिसको आप लिख सकते हो 5:4। खत्म। काफी सिंपल सोल्यूशन है, देख लो एक बार। इसमें भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन थी जो आपको सिखाया गया था क्वाड्रिलैटरल्स में। कर लिया कॉपी, नेक्स्ट करते हैं। थर्ड क्वेश्चन दिया है द रेशियो ऑफ पेरीमीटर, ठीक है, पेरीमीटर टू, ये टू मतलब ये अपना ऊपर आने वाला है perimeter, to area of square, area of square के साथ उसका रेशियो निकालना है, ठीक है। तो अगर पेरीमीटर कुछ है यहाँ पे, ठीक है, पेरीमीटर अपॉन एरिया, ये दोनों स्क्वायर का ही है, हैविंग साइड 4 सेंटीमीटर, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? आता है क्या? पेरीमीटर का फॉर्मूला हमको पता है कि अगर साइड जो भी दिया है उससे पेरीमीटर कैसे निकालेंगे? स्क्वायर में 4 साइड होती है ना, तो जो भी साइड है 4 मल्टीप्लाइड बाय साइड करेंगे तो उसका पेरीमीटर मिल जाता है। साइड कितना है? साइड है 4 सेंटीमीटर, तो मैं लिखूंगा 4, 4 4 आ जाएगा 16, तो आंसर आ जाएगा 16 सेंटीमीटर, करेक्ट, 16 सेंटीमीटर आ गया। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है? एरिया ऑफ स्क्वायर होता है साइड इंटू साइड या फिर साइड स्क्वायर। साइड क्या है यहाँ पे 4, तो 4 स्क्वायर, 4 स्क्वायर होता है 16, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों की वैल्यू क्या आ गई आपको 16। अब जब आप इसका रेशियो लेंगे तो 16 अपॉन 16 क्या आ जाएगा 1 अपॉन 1, ठीक है। तो कैसे आता है देखो, तो हम लोग लिखेंगे let side of the square, जिसका नाम दे दिया S, is 4 centimetre, पहला बोला है पेरीमीटर, तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला है 4 मल्टीप्लाइड बाय एस, एस के जगह पे हम लोग ने डाल दिया 4, 4 इंटू 4 आ गया 16। पेरीमीटर तो लेंथ है, उसका यूनिट आएगा सेंटीमीटर। फिर पूछा एरिया ऑफ स्क्वायर, जिसका फॉर्मूला है साइड स्क्वायर, साइड कितना है भाई 4 सेंटीमीटर, तो 4 का स्क्वायर विच इज 16, एरिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पे ना यूनिट में थोड़ा लोचा है, यहाँ पे शायद आपको यूनिट इग्नोर ही करना पड़ेगा। तो आप लिखेंगे ratio of perimeter to area of the square, यही पूछा गया है। रेशियो ऑफ पेरीमीटर है 16, एरिया ऑफ द स्क्वायर भी है 16, 16 अपॉन 16 कट करेंगे तो क्या आएगा 16 वन जार, 16 वन जार, आंसर आएगा one is to one. Honestly speaking ऊपर आपको यहाँ पे सेंटीमीटर यूनिट है और यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो एक सेंटीमीटर कट होगा, एक सेंटीमीटर बचता है, लेकिन ये थोड़ा प्रॉब्लम है जो आपको यहाँ पे नहीं करना है। आपके लेवल पे अभी वो प्रॉब्लम इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वो इग्नोर कर दो, सिर्फ वैल्यू ले लो और उसका रेशियो निकाल लो। ठीक है, इजी है ना काफ़ी। इसमें भी आपको पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला आता है कि नहीं, एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला आता है कि नहीं, वो चेक कर रहे थे, तो आपको 100% आता है क्योंकि आपने क्वाड्रिलेटरल्स एट्थ में सीखा है ना, ये चैनल पे एट्थ के पूरे वीडियोस हैं, वो देखकर आपने क्वाड्रिलेटरल सीखा था, इसलिए आपको पेरीमीटर और एरिया एकदम अच्छे से आता है, तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए और आंसर आपको आना चाहिए वन इज टू वन। कर लो फटाफट से कॉपी, डन। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज Problem Set 4 के Lecture 1 में मैंने आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शन का फर्स्ट क्वेश्चन करा दिया, जिसमें first, second, third and fourth, fifth ये किया। फिर हमने सेकंड भी किया एंड थर्ड भी किया। ठीक है, अभी इसमें आगे और क्वेश्चंस हैं जो हम इसके आगे के लेक्चर्स में करेंगे, लेकिन अगर आपको आगे के लेक्चर्स अच्छे से समझने हैं तो प्रैक्टिस सेट 4.1 से लेके प्रैक्टिस सेट 4.5 के वीडियोस एकदम ही अच्छे से देखो, सारा सॉल्व करो तो ही आपको Problem Set 4 ईजी लगेगा, नहीं तो डिफिकल्ट लगेगा। और ईजी है, ठीक है, प्रैक्टिस नहीं किया तो डिफिकल्ट ही लगने वाला है। तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी रेशियो एंड प्रोपोर्शन अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो? इतने डिटेल में आपको ratio and proportion, math, science कोई नहीं सिखाने वाला, सब ऊपर ऊपर से आंसर ऑप्शन मार्क करवा देंगे। ठीक है, हम हर एक क्वेश्चन एकदम डिटेल में सॉल्व करेंगे। कर लो सब्सक्राइब और बाजू में बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.